जय हिंद। अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं एक परमानेंट, एक स्थायी नौकरी के लिए, और वो भी ऐसी नौकरी जिसमें एक अच्छे खासे आपकी सैलरी हो, तो यहाँ पर आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। The New India Assurance Company Limited में जो आपकी Assistant की नई भर्ती है टोटल 300 पदों पर, वो ऑफिशियली आपकी आउट हो चुकी है। यह आपकी एक ऐसी सैलरी है जो कि बिल्कुल परमानेंट स्थायी रहेगी और यहाँ पर जो आपका होम स्टेट है उसमें ही आपको नौकरी करने का मौका मिलेगा। तो अपने घर के नज़दीक रहकर एक बढ़िया सैलरी वाली जो Permanent Vacancy है वो यहाँ पर आपके लिए आउट हो चुकी है। तो क्या इस वैकेंसी की पूरी सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है, चलिए वो आपको बताते हैं। यहाँ पर जैसे कि सबसे पहले आपको ये टेबल दी गई है, इसमें यहाँ पर आपकी जो स्टेट में लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए, ये बात सबसे पहले आप नोट कर लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेट का नाम दिया गया है, फिर लैंग्वेज है कि उस स्टेट में कौन सी लैंग्वेज आपकी मांगी गई है, देन यहाँ पर आपकी कैटेगरी कौन सी है और उस कैटेगरी में आपकी कितनी वैकेंसी हैं। तो यहाँ पर वैसे तो आप किसी भी स्टेट के अगेंस्ट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये रहेगी कि उस स्टेट में जो आपकी ये लैंग्वेज दी गई है वो आपको पढ़नी, लिखनी और बोलनी आनी चाहिए। ओके, तो यहाँ पर जो भी आपका स्टेट है उसमें अगर फॉर्म अप्लाई आप करते हैं तो उसी स्टेट में आपकी ज्वाइनिंग होगी, यानी कि घर के नज़दीक आप रहकर जो नौकरी है वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी स्टेट में जो भी आपकी कैटेगरी है उसके अनुसार ये वैकेंसी देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर जो 300 वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए देखिएगा जो आपके ऑनलाइन फॉर्म हैं वो कब से स्टार्ट हैं, 1 फरवरी 2024 से। लास्ट डेट कब रहेगी, तो लास्ट डेट है आपकी 15 फरवरी 2024। यहाँ पर जो आपका एग्ज़ाम है वो टोटल दो स्टेज में रहेगा। एक तो है आपका प्री एग्ज़ाम जो कि आपका 2 मार्च 2024 को कंडक्ट किया जाएगा। इसके बाद आपका मेंस एग्ज़ाम होगा जिसकी डेट अभी आपको नहीं बताई गई है, लेकिन इसके लिए भी ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा। जस्ट आप ये मानिए कि 1 से लेकर 2 महीने के बाद जैसे ही आपका प्री एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाता है तो इस दौरान ये जो आपका मेंस एग्ज़ाम है वो भी कंडक्ट करवा लिया जाएगा। और जो आपके एग्ज़ाम के कॉल लेटर हैं प्री या फिर मेंस के, वो एग्ज़ाम डेट से 7 दिन पहले आपको दे दिए जाएंगे। यहाँ पर एक चीज़ आपको साफ-साफ बताई गई है कि यहाँ पर एक जो कैंडिडेट है वो सिर्फ एक ही स्टेट के अगेंस्ट फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो आपका सेंटर है जिस स्टेट में आप अपना फॉर्म फिल करते हैं उसी में आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा और जिस स्टेट के अगेंस्ट आप फॉर्म फिल करते हैं उसी स्टेट में आपको नौकरी मिलेगी। ये चीज़ आपको जो है साफ साफ इस कॉलम में बताई गई है। तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा उन बच्चों को होगा जो अपने ही स्टेट में नौकरी करना चाहते हैं। अगर सिलेक्शन आप ले लेंगे तो यहाँ पर लाइफ टाइम ये मानिए कि आप घर के नज़दीक ही रहेंगे, ज़्यादा दूर आपको नहीं भेजा जाएगा। ओके, ये यहाँ पर आपके लिए एक सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, तो इस अपॉर्चुनिटी को जो है आप हाथ से बिल्कुल भी मत जाने दीजिएगा। इसके बाद अगर हम बात करें एज लिमिट के बारे में, तो कम से कम आपकी एज 21 साल और मैक्सिमम जो है 30 साल होनी चाहिए। ये काउंट किस डेट से होगी, तो 1 जनवरी 2024 के अनुसार जो एज है वो आपके काउंट होगी। लेकिन इसमें छूट भी मिलती है, जैसे कि एस सी एस टी को 5 साल, ओबीसी को 3 साल, फिजिकल हैंडीकैप्ड को 10 साल। इसके अलावा जो एक्स सर्विसमैन हैं उनको अपनी सर्विस के दौरान प्लस में 3 साल की छूट, जो यहाँ पर आपकी विडो या फिर डिवोर्स्ड वुमन है इनको 5 साल की छूट मिलेगी, और जो आपके एम्प्लॉय हैं कंपनी के इनको भी 5 साल छूट एज में दी गई है। तो यहाँ पर जो आपकी एज है वो भी अच्छी खासी रहने वाली है, जिसमें मैक्सिमम जो लोग हैं वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो कम से कम है आपकी ग्रेजुएशन, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है बिल्कुल इस फॉर्म को जो है आप फिल कर सकते हैं। वो चाहे आपने बीटेक कर रखी हो, बीए, बीएससी, बीकॉम, सिर्फ आपकी ग्रेजुएशन डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। इसके बाद आपको एक चीज़ और कही गई है कि जो यहाँ पर आपके इंग्लिश लैंग्वेज है, यानी कि इंग्लिश एक सब्जेक्ट है, वो आपने 10वीं, 12वीं या फिर ग्रेजुएशन अगर इनमें से किसी भी एक में पढ़ा है तो वो भी आपकी कंपलसरी यहाँ पर चीज़ें रहने वाली हैं, तब इस फॉर्म को आप फिल कर पाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आप ज़रा याद रखिएगा कि इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो आपके टेंथ, प्लस टू या फिर ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट के तौर पर होनी चाहिए, किसी भी एक में मांगी गई है, ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पर जो आपकी स्टेट की लैंग्वेज है वो भी आपको आनी चाहिए, ये बात आपको जो है पहले भी हम बता चुके हैं। अब हम बात करते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन है वो टोटल दो स्टेज में रहेगा। एक है आपका प्री एग्जाम जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, इसमें इंग्लिश से 30 क्वेश्चन, रीजनिंग से 35 क्वेश्चन और न्यूमेरिकल एबिलिटी मैथ से आपके 35 क्वेश्चन। तो टोटल यहाँ पर 100 क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, 100 ही नंबर का एग्जाम होगा और जो सब्जेक्ट है ना उसके अनुसार ही आपका एग्जाम में आपको टाइम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो आपका टाइम है वो 20 मिनट आपका हर सेक्शन के लिए रखा गया है। तो टोटल यहाँ पर 60 मिनट जो है प्री एग्जाम में आपको टाइम दिया जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर आपका मेंस एग्जाम होगा जो कि टोटल आपका 250 नंबर का होने वाला है, लेकिन क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में 200 ही देखने को मिलेंगे। टोटल यहाँ पर हर सेक्शन से 40 क्वेश्चन रहेंगे, लेकिन जो हर सेक्शन है वो आपका 50 नंबर का होगा। तो यहाँ पर 250 नंबर का जो आपका मेंस एग्जाम है वो आपको देखने को मिलेगा। और जो बच्चे मेंस एग्जाम में क्वालिफाई हो जाते हैं उनका बाद में रीजनल लैंग्वेज टेस्ट, यानी कि जो भी आपका स्टेट है उस स्टेट की जो भी रीजनल लैंग्वेज है उससे आपकी जो टेस्टिंग है वो की जाएगी कि आप उसको पढ़ना लिखना बोलना जानते हैं या फिर नहीं। और ये सिर्फ आपकी क्वालिफाई नेचर की होगी, यानी कि ये सिर्फ आपको पास करनी होगी। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपको हमने बता दी है। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो यहाँ पर एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए सौ रुपये। इसके अलावा जो O B C, E W C फिर जनरल कैटेगरी है उनके लिए आठ सौ पचास रुपये जो आपकी फ़ीस है वो यहाँ पर रखी गई है। तो ये है आपकी नई वैकेंसी की कंप्लीट जानकारी। उम्मीद करते हैं कि आपको सारी बातें अच्छी समझ में आ गई होंगी। अगर कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जुड़े रहिएगा। जय हिंद।